हेलो रिवान, वेलकम टू पॉर्मर उक्स यूटूब चैनल, फॉर्मर उक्स के यूटूब एचिक इसला चैनल में आपका स्वागत है, आज के वडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे, एवरी वेसंस के बारे में कि जो प्रिस्क्रिप्शन के अंदर यूस हो तो ऐसे ही जो जितने भी अलग-अलग अब्रिवेसंस यूज होते हैं, सौट फॉर्म यूज होते हैं, उसको डिटेल में स्टेडी करते हैं, आज के लेक्चर में, तो एक्सपर्ट लेक्चर बायमर सर, असिस्टम प्रॉफेसर और फांडर ऑफ फार्मर उक्स, थैंक्यू एक साल तक अफ़र्डिबल प्राइज में, तो डाउनलोड कर लिए अप्लिकेशन फार्मर उक्स की जो एंड्रेट अप्लिकेशन है, गूगल प्ले स्टार पे, एपल आइपोन फार्फ स्टार पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फि आपको डाउनलोड कर पाएंगे, एप स्टार से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो अब समझते हैं, मेडिकल अब्रिवेशन के बारे में, तो सबसे पहले सरुवात करते हैं, यह वाले अब्रिवेशन से कि ENA लिखा होता है, उसका मतलब होता है कि of each, म यूज किये जाते हैं, प्रिस्क्रिप्शन के अंदर, तो anti-sebum का मतलब होता है, AC, और उसको कहते है कि before meal, मतलब कि बोजन से पहले उसका मतलब होता है, या फिर खाना खाने से पहले, तो जो मेडिकल मेडिशन के प्रिस्क्रिप्शन में लिखा है, कि समझे कि AC लिखा जो लिखा हुआ है, तो A for होता है, anti-sebum, C for होता है, सीबम, फिर H for होता है, होरा and S for Somnia, तो उसको पूरा इस तरह से बोला जाता है कि anti-sebum at होरा स्वामनी, तो उसका मतलब यह हुआ कि before meal and at bed time, कि anti-sebum का तो उपर दिखा है कि before meal, पर जो होरा स्वामनी है, उसका मतलब यह ह होता है कि bed time कि सोते समय या फिर सोने सोने का जो समय होता आपका उस time जो है वाब medications लेते हैं आगे देखिए दुसरे sort forms तो यह है AD तो AD जो है उसका Latin full form यह होता है कि oris dextra oris dextra होता है उसका मलब ही होता है कि आपका right ear कि आपके right side के जो ear के अंदर right side के कान के अंदर जो है वाब medications को use करेंगे फिर AD और ADDD समझे कि लिखा हुआ है तो उसका मलब होता है कि add a add a tour तो उसका जो proper English meaning हम देखे तो उसका लिखा होता है कि let there be added, added मतलब कि जो add किया जता है mix किया जता है वो मतलब बनता है तो यह ध्यान रखे कि यह दो abbreviations में आपको ध्यान यह रेखना है कि a dot d dot लिखा है तो उसका मतलब होता है right ear और AD साथ में लिखा है बिना किसी dot के या फिर a double d लिखा है तो उसका मतलब होता है की एड करना एम मतलब की एंटे मेरीडियम तो उसको मतलब कहा जाता है कि बिफॉर नून मलब कि आप्टर नून से पहले जो मॉर्निंग का जो टाइम कहा जाता है वो टाइम जो आप लेते कि जो एम जो हम कंसिडर करते कि 11.59 तक आप देखो क्लॉक में भी एम लिखा जाता ह है और फिर जैसे ही 12 बचते है तो पै a m हो जाता है तो आफ्टर नून से पह़ले बिफॉर नून जो मेडिकेसंस लिए जाते हैं के लिए उनके लिए कई बार एम भी लिखा जाता है फिर EMP जो लिखा होता है मतलब होता है अपूला ampule मतलब कि जो medic incense के ampules वगेरा होते है तो ये कि जो ampules होते है कि 1 ml के ampule आती है 2 ml 3 ml 5 ml तो ये ampule के लिए ampule के लिए ampsa short form लिखा जाता है फिर aq लिखा है कि कई बार आप देखो कुछ injections के पीछे aq लिखा होता है कि जैसे अभी हमने dynapar injections के study किते है तो उसमें लिखा था कि dynapar aq aq का मतलब होता है कि aqua कि वो injection जो वो water में बना हुआ है water for injection उसके अंदर mix किया होता है aq bu double l aq bull लिखा है तो मतलब कि aqua bullions तो bullions word का मतलब होता है कि boiling तो पूरा word मैं mix करे तो हो जाएगा boiling water फिर aq com ऐसा लिखा है यह वाला abbreviations तो उसका मतलब होगा कि aqua communis that means कि common water कि जो normal water होता है common water होता है कि जो use करते हैं पानी पिने के लिए उस type का water होगा है और यहाँ पी लिखा है कि aq dest aq dest ऐसा लिखा है उसका मतलब होता है कि aqua distillata that means कि जो distilled water होता है वो उसका जो है वो मतलब होता है आगे देखे दूसरा एक abbreviations तो a.l.a.s तो उसका मतलब यह होता है कि auris leva a.l. का मतलब होगा auris leva और a.s का मतलब होता है कि auris sinistra that means इंग्लिस में उसको कहेंगे हम left ear कि जो हमारे left side का जो कान है वो फिर a.u. लिखा है उसका मतलब होता है कि auris ultrak that means कि both ear कि समझे कि कोई medications आपको दोनो ears में insert करनी है दोनो कान के अंदर eye drops डालने तो उस वक्त directions में लिखेंगे a.u. तो उसका मतलब यह होगा कि आप दोनों कान में वो medications यूज़ करेंगे as लिखा है तो उस वक्त इसा मतलब होगा कि आप वो medication को सिर्फ और सिर्फ left वाले ear के अंदर यूज़ करेंगे फिर bds काई बार medications के पीछे लिखा होता है prescription के तो bds का जो latin में हम उसका full form देखे तो बनता है कि 20 di summandum that means कि twice daily दिन में दो बार या फिर सिर्फ bis लिखा है तो उसका मतलब होगा कि 20 that means twice तो जो dally का मतलब होता है कि di summandum जो कहा जाता है वो हो गया twice daily bis ind का मतलब होता है bis ind का जाएगा जिसको twice a day के दिन में दो बार जो है वाप यूज करते है bis in 70 that means bis in septem diabetes उसका मतलब होता है कि twice a week कि week में वो medications जो है वो दो बार यूज की जाती कि bis in 70 मतलब कि समझो कि 7 दिन का पूरा हम समझो कि जो week बनता है तो उसमें जो है वाप twice 20 मतलब कि twice दो बार जो है वो medication use करते हैं फिर कई बार medications के पीछे BP लिखा होता है या फिर PHBR लिखा होता है तो उसका मतलब होता है pharmacopia Britannica that means कि British pharmacopia कि जैसे IP लिखा होता है तो वो हो जाता है Indian pharmacopia US भी लिखा होता है तो United State pharmacopia उसी तरह से BP मतलब कि British pharmacopia कि जो ऐसे standards book आखते है तो उनके according to उनके proper standards के according to medications बनाई जाती है BS लिखा है तो उसका मतलब होता है कि blood sugar BS का short form जो है वो blood sugar indicate करता है फिर कई बार BT के लिखा हुआ रहता है prescription के अंदर तो BT का मतलब होता है कि bad time कि आप सोते समाई वो medication को use करते है फिर B.U.C. समझे कि medications के label पे लिखा है या फिर prescription में लिखा है तो उसका मतलब होगा bucca और वो कहेंगे हम buccal कि जो हमारे inside the cheek कि जो हमारे teeth और cheek के बीच में जो cavity बनती है उसको हम buccal cavity कहते है तो कुछ medications buccal cavity में रखी जाती है तो वो मतलब बनता है फिर CMS CMS मतलब की क्रास माने सुमेंडस उसका मतलब होता है कि to be taken tomorrow morning कि आप कल सुबह medications लेंगे कि समझे कि आप जिस टाइम दिखाने गए उस टाइम medication उस दिन नहीं लेनी पर दूसरे दिन सुबह लेनी है तो मतलब यह होगा कि to be taken tomorrow morning तो CIB कही बार लिखा होता है सौट में तो CIB का मतलब होता है sebum और sebum मतलब कि जो food है हमारा खाना जो है बोजन वगरा है वो बनेगा फिर कई बार CC लिखा होता है कि c.c. ये खास समझे कि c फिर dot है फिर से c है फिर से dot है तो कॉम SIBO कॉम SIBO मतलब कि with food एक जो c है उसका मतलब होता है कि कॉम और SIBO मतलब कि मतलब कि food तो food के साथ भोजन के साथ लेना है कुछ medication फिर c.n तो क्रास नॉक्टे मतलब कि tomorrow night नॉक्टे का मतलब होता है night and क्रास मतलब कि tomorrow तो वो हो गया tomorrow night c.a.p. मतलब कि capiate let him take let the patient take मतलब कि patient को medication जो आप लेने दो c.a.p.sa मतलब होता है c.v. का मतलब होगा कि क्रास विस्पियर मतलब कि tomorrow evening तो क्रास का मतलब आप समझ गए कि tomorrow होता है नॉक्टे जैसे night होगा ऐसे विस्पियर मतलब कि हो गया evening कि आप साम को जो हो लेना medication कल साम को फिर c.o.c.h.l लेखा होता है तो उसका मतलब होता है cochlear मतलब कि spoonful कि जो हमारी चमच होती है उस तरह से spoonful का हो जाता है कि जो जो हमारी चमच होती है जो spoon होती है उसके लिए वो वर यूस किया जाता है वो समझे कि जब पूरी full spoon लेते है तो वो हो गया cochlear फिर cochlear ampl लिखा है तो cochlear amplum बनेगा उसका मतलब तो cochlear amplum का मतलब होता है कि a teban spoonful और वो भी small amplum मतलब कि small smooth जितने quantity आपको लेनी है फिर cochlear infant मतलब कि infantis मतलब कि a teaspoonful ये खास दिखाओ देखो कि यहाँ पे spoonful है बट यहाँ पे हो गया tea teaspoonful फिर cochlear magnum जो है वो कहा जाता है कि tablespoonful कि जो काफी large quantity में बनता है फिर cochlear modicum है यहाँ पे short में पीछे amodi लिखा जाता है तो वो हो गया dessert spoonful कि जो कोई dessert खाने के लिए जो हम कुछ बड़ी चम्मची उस करते है वो और cochlear परवम तो उसको कहा जाता है teaspoonful तीस तरह से अलग-अलग जो है वो latin और उसके abbreviations के meaning बनते हैं फिर कई बार ये injections के लेकर या फिर जो IV fluids के लेकर short forms होते जैसे कि D5 LR लिखा हुआ है मलब कि dextrose है 5% LR का मतलब है ringer lector solution और वो intravenously एक टाइप का जो sugar solution है वो बनता है कि एक टाइप का sugar solution की जो पेशन intravenously जो है वो use करते है D5 UNS मलब कि जो dextrose होता है 5% वो normal saline के साथ mix क्या हुआ है तो intravenously sugar solution हो गया normal saline solution D5W या फिर जो D5W से short में लिखते था हो गया dextrose 5% water के अंदर intravenously use किया जाने वाला sugar solution और D10W मलब कि उसमे dextrose के concentration हो जाएग 10% के एक टाइप का sugar solution की जो पेसन को intravenously जो है वो लगाई जाते है फिर GARG लिखा होता है मलब की गारगीर इसमा मलब की जो गारगल्स किये जाते है कि जो हम कुल्ले वगेरा करते है गारगलिंग करते है कुछ medication की जैसे specially जो mouthwash जैसी preparations होती है या फिर कुछ medications होते है कुछ के आपको गारगल्स करने होते है तो उसके लिए ये directions लिखी जाते है तो वहाँ पर ये abbreviation यूस होता है फिर GR जो है वो grainum कहा जता है मलब की calculations के लिए कर बार जो grain वगेरा की जो symbol होते है फिर GUT लिखा है मलब की गुट्टे उसको बोला जाता है और उसका मलब होता है की drop मलब की 1 drop 5 drop ऐसी जो मनिंग बनते है तो उसके लिए कई बार इस तरह से लिखा जाता है sortman की और 1 GUT ऐसा लिख देते तो उसका मलब होता है की आपको एक drop जितना वो यूस करना है 5 GUT लिखा है मतलब की उसका मलब होता की 5 drop फिर HOR HR या फिर सिर्फ H लिखा है तो वो आप समझेंगे की होरा होरा मतलब की hour की एक गंटे पहले जो होता कहते है की before 1 hour before 2 hour तो एक गंटे पहले दो गंटे पहले इस तरह से जो समय दिखाने के लिए जो है वो H यूस किया जाता है hour के फॉर्म में F P I L मतलब की F I A T P Lula मतलब की make a pill की जो tablets जैसे होते हैं ऐसे ही जो pills बनानी होती है तो उसके लिए यक डायरेक्शन है कि आपको pill तयार करनी है या फिर आपको patient को pill देनी है फिर F.M. that means Fiat Mistura Mistura मतलब की make a mixture आपको mixture तयार करना है proper फिर I J लिखा है या फिर I N J लिखा है तो उसका मतलब होता है Injectio की जो Injection होगे रहा होते है Parenteral वो I.M. मतलब की Intramuscular की जो Medication जो है वो patient को Specially Muscles के अंदर दी जाती है वो direction हो गई In का मतलब होता है की Intranusle की जो हमारी Nusle Cavity होती है Body की वहाँ पे जो है वो Medication को दिये जाते है फिर Intradermal की जो Specially Dermis का जो Layer Skin का की जो Dermis वाला Skin का Layer होता है वहाँ पे Medication Deliver करवाना INF का मतलब होता है Infusion की जिसको Infusion काईते हैं एक टाइप की Extractions होते है या फिर Intravenously Infusion लगाई जाते है वो Medication LB का मतलब होता है Libra Libra मतलब की जो Pound की कई बार कुछ Medication की Quantity Pound में मेजर की जाते है की 10 Pound है तो 10 LB लिखा होगा 15 Pound है तो 15 LB तो उसको Pound रीड किया जाता है LIN लिखा है मतलब की जो Linimentum उसको बोलेंगे Latin में की जो English word उसका मतलब होता है की जो Liniment साथ है की जो अलग-अलग essay preparations होते है की जो आप Liquid form में होते है एक टाइप की यह Liquid doses form है तो वो Liniment होगा IQ लिखा है मतलब की Likker मतलब की Solution की जो Proper Solution होते है Mix हुए की जैसे Cup syrup होते एक Solution है तो वो हो गया फिर L.O.T. मतलब की जो Lotion Lotion की जिसको Lotion की जैसे Calamine Lotion है Body Lotion के लिए जो अलग-अलग Lotion Use किया जाते है Moisturizing Lotion साते है ओके तो वो हो गया फिर M.D.U उसका मतलब होता है More Dicto Utendous That means की To Be Used As Directed की M.D.U लिखा हो आप देखो की ऐसा मतलब होता है की जो आपके Pharmacist या फिर Healthcare Provider या फिर R.M.P.K. प्रॉपर Directions के According to आप यूज करते है फिर M.I.T. मतलब की मिट्टे काहा जाता है की जो L.A.T.N. इसका मतलब की बनता है की Send आप मतलब की बेजते है की Medication को Send करिये Okay तो देट मेंस मिट्टे काहा जाता है फिर M.E.Q. काही बार लिखा होता है उसका मतलब होता है की M.E.Q. एक Quantity Measure करने के या टाइक के Unit है फिर MCG तो Microgram के कई बार आप Multivitamines या फिर Multivinerals के जो Tablets देखो तो उसमें कई बार Ingredients के Quantity M.E.Q. में लिखा होता है या फिर कई बार आपको यासे IV fluids यूज़ करते तो उसमें भी Quantity M.E.Q. में लिखी होती है Microgram में में भी कुछ Quantities होती है फिर M.E.Q. माने उसका मतलब होता है कि In The Morning In The Morning Nocte हो गया Night आगे लिखते है कि OM OM मतलब कि OM माने तो माने मतलब कि आपने समझ लिया कि Morning और OM मतलब होता है कि Every तो हर एक Morning क्योंकि कोई Medication सब्सक्राइब को हर दिन लेनी है Morning में लेनी है तो उसके पीछे Direction में O.M. लिख देंगे तो Pharmacist को ऐसे समझना है कि इसका मतलब यह होगा कि वो Every Morning पेसन को देनी है तो जब पेसन काउंसलिंग होता है तो स्वग वो उसको बता सकते का आपको यह Medication हर दिन लेनी है वो भी Morning समय में फिर O.M.N.B.I.H मनलब कि Omni B.H.O.R.A मनलब कि Every Two Hour कि हर दो गंटे पे कोई Medication लेनी है या फिर कोई ऐसे Doze वगरा लेने है कुछ Injection के तो उसके लिए यह Symbol यूस किया जादाएगा फिर Omni Hora मनलब कि Every Hour कि हर एक गंटे पे आपको कुछ Medication लेनी है तो वो हो गया And On का मतलब होगा Omni Nocte मनलब कि Every Night Every Night हर रात को जो है वो आपको वो Medication लेनी है फिर कई बार आप S.O.S. देखते हैं कि S.O.S. लिखा होते हैं मतलब कि Si Opus Seat That means If There Is A Need मतलब कि जरूरत होने पर ही आप वो Medication को लेजिए कि कई बार कुछ Medication के पीछे S.O.S. लिख देते हैं कि जैसे समझे कि आपको Kidney Storn वगरा के प्रॉब्लम हो रहा है और उसमें पेन कुछ टाइम होता है कुछ टाइम नहीं होता तो जब पेनकिलर आपको दोगे तो पीछे S.O.S. भी लिखा जा सकता है कि उसका मतलब पर होता है कि Kidney Storn के जो Medication स्टॉप यूज़ कर रहे पर कोई पेनकिलर है तो वो S.O.S. से यूज़ कर रहे मतलब कि जब आपको पेन होता है कि जब नीड होती है उसकी तो ही उसकरे नीड नहीं है तो वो पेनकिलर आप ना ले T.I.D. का मतलब होगा कि Turin Die Turin Die मतलब कि दिन में तीन बार Die मतलब कि Day हो गया कि सिमेन इन डाई के जगह कई बार OD सबसे ज़्यदा पॉपिलर है कि Once a Day ऐसा लिखा जाता है फिर Q.I.D. का मतलब होगा है कि Quarter in a Die मतलब कि 4 टाइमस डे के दिन में 4 बार आप जो है वो Medications यूज़ करते है Post Cevam मतलब कि After Meal खाना खाने के बाद या फिर बोजन के बाद आप वो Medication यूज़ करते है तो उसका एक Summary बना लेते है अच्छे से कि जो आगे हमने Table Form में सिखा तो यहाप आप देखो कि RX मतलब कि Treatment हो जाएगी Prescription की फिर HX मतलब कि Patient की जो History वगएरा होती है वो कहेंगे Dx मतलब कि एक ट्राइब का Diagnosis Q मतलब कि Every QD मतलब कि Every Day और यहाप आप Prescription देखो के तो यहाप लिखा है कि PO Q6H तो Q6H का मतलब होता कि Every 6 hour पे जो हो आप यूज़ करते है वो Medication को और समझे कि कई जगा पे S लिखा है तो उसका मतलब होता है कि Without फिर Double S मतलब की One and Half ऐसा मतलब होता है कि Double S मतलब की ऐसा होता है One and Half या फिर जो 0.5 हम लिखते हैं तो वो मतलब होता है C होता है मतलब की With SOS मतलब की If Needed के जरूरत पढ़ने पर AC का जैसे हमने समझ लिया कि Before Mail, After Mail PC मतलब की After Mail BID मतलब की Twice a Day या फिर BD भी लिखा जाता है और TID मतलब की Twice a Day NQID मतलब की Four Times a Day और OD मतलब की Once a Day दिन में एक ही बार तो आगा है Once a Day BID मतलब की Bed Time फिर BBF मतलब की Before Breakfast BID मतलब की Before Dinner भी कई बार ऐसे रेड किया जाता है TW मतलब की Twice a Week SQ का मतलब होता है की जो Injection Subcutaneous से दिया जाता है I.A. मतलब की Intramuscular ID मतलब की Intradermally दो जिया जाता है IV Intravenously की जो Vain के अंदर जाता है Q4H का मतलब होगा की Every Four Hour और QAD मतलब की Every Other Day HS मतलब की At Bed Time PRN मतलब की As Needed PO मतलब की By Mouth तो यहाँ पर आप देखो की PO लिखा है की PO Q6H मतलब की Orally जो हो आप जो हो Medication को लेते और वो भी Q6H मतलब की Every Six Hour तो इस तरह से वो आप Proper जो हो Prescription Read कर सकते हैं MG का मतलब होता है Milligram MC जो या फिर Micro जो Symbol होता है की उसका मतलब होता है की Microgram Capital G या फिर GM लिखा है तो वो Gram होगा One TSF मतलब की T-Spoon कहा जाएगा की वो आराउंड होता है 5 ml जितना फिर समझे की T-Spoonful है तो वो बनता है 15 ml जितना बनता है फिर DDX मतलब की Differential Diagnosis TX मतलब की Treatment RTX मतलब की Radio Therapy CTX मतलब की Chemotherapy ऐसा बनता है RO मतलब की Rule Out, SP मतलब की Status Post PMH मतलब की Post Medical History के Patient के कोई Post Medical History लई थी तो उसके लिए ये एक Short Form यूज किया जाता है PX मतलब की Prognosis कहा जाता है LX मतलब की Sorry, IX मतलब की Indications कहा जाते है CIX का मतलब होता है की Contra Indications बनते है और BX मतलब की Biopsy and CX मतलब की Complications के कोई Complications पेसेंट को और रहा है तो उस वक्त वो Short में CX लिख के उसके Complications लिख देंगे उसी तरह से Biopsy वगिरा ऐसा कुछ करना है तो BX लिखेंगे तो या पर फाइनल एक समरे या पर हिंदी में भी देख सकते की RX मतलब की जो वो उपचार हो गया जिस तरह से आप जो Diagnosis करते हैं और Prescription लिखे जाते हैं उपचार के लिए तो वो हो गया उसका मतलब Q मतलब की Every मतलब की QD मतलब की Everyday मतलब की प्रती दिन हो गया QD का मतलब होता है की हर एक दिन को छोड़के QH मतलब की हर गंटे पे S मलब की K बिना या फिर C मलब की K साथ की Bojan के साथ या फिर Bojan के बिना ऐसे जो कई बार बिनिंग बनते हैं या फिर Milk के साथ या फिर Milk के बिना यूस करनी है पानी के साथ लेना है इस तरह से SOS मलब की एक ही बार BD मतलब की BT मतलब की सोते समय BBF मतलब की नास्ते से पहले BD मतलब की रात को रात का जो हमारा बोजन होता है उससे पहले TW हफते में दो बार QAM मतलब की हर सुबह और QPM मतलब की हर रात को Q4H हर 4 गंटों पे HS मतलब की सोते समय PRN मतलब की आवसक्ता के अनुसार और AC मतलब की बोजन से पहले PC बोजन के बात तो इस तरह से medical abbreviations की आपने यहाँ पे detail study की तो ऐसे ही सीखे दवाईयों के बारे में detail में उनके basic use के बारे में उनके dose, side effects, warning and contraindication से एक साल तक सरल वासा में affordable price में फार्मरोक्स की आप उपर तो भी डाउनलोड कर सकते हैं अप्लिकेशन फार्मरोक्स की जो Android अप्लिकेशन है Google Play Store पे Apple iPhone F app store पे लिंक आपको description box के अंदर मिल जाएगी या फिर ये नमबर पे आप हमें WhatsApp कर सकते हैं 9016312020 Android user Android app डाउनलोड करें iPhone user app store से link description box में मिल जाएगी गुद लुक और अल बेस्ट